एक 60 साल का आत्मी जिसका मर्डर हो जाता है जब उसकी लाइफ में 34 इयर्स की औरत आती है इस औरत का एक जस्बंड शोलजर भी था आज की मुवी The Human Stain ये एक Hollywood मुवी है आप अपनी आइडेंटिटी से कितना भी बचना चाहो पर लास्ट में आपको ये कॉट अप कर ही लेती है मुवी में बहुत अच्छा मैसेज हमें दिया गया है तो डारेक्ली स्टार्ट करते है मुवी के लास्ट में सब कुछ चीज़े मैं आपको डेटिल में संजाओंगा तो प्लीज इस वीडियो को लास्ट देखेगा तो चलिए शुरू करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमें गाड़ी आइस पर चल रही है ये दिखता है इस गाड़ी में कॉल्मान और फोनिया होते है इनके सामने एक गाड़ी आती है और इनकी गाड़ी आइस में चली जाती है तब मुवी फिर से फ्लैशबैक में स्टार्ट हो जाती है ये जू स्टोरी है यह हम एक राइटर बता रहा है जिसका nama हुँआ था Nathan नेथन के बारे में जैसे मूवी प्रोग्रेस होगी, वैसे हम और भी जानेंगे, यह स्टोरी है कॉलमन के बारे में, यह अमेरिका में पहला जू डीन था, जिस स्कुल का ओडीन होता है, इस स्कुल को बहुत आगे लेकर गया होता है, यह सब डिसिप्लिन के दम पर उसने किय होता है, अब नेक्सिन में हमें दिखता है कि वो अपने क्लास में पढ़ा रहा होता है, पढ़ाने के बाद वो प्रेजेंटी लेता है, इसमें कुछ लोग गायब होता है, यह इन लोग को स्पुक्स बुलाता है, स्पुक्स का मतलब खोस्ट, यह कभी भी इसे दिखते नह तो इस context में वो उन्हें खोस्ट पुकारता है Next में दिखता है कि Coleman पर inquiry बेटी हुए होती है जिन बच्चों को इसने spokes बुलाया था ये निगरो थे ये committee उसे कहा रही होती है कि तुमने उसे spokes बुलाया है निगरो को spokes बुलाना ये गलत होता है अगर dictionary में देखा जाए तो spokes का meaning back people होता है और ये कहना गलत होता है Coleman रेसिस्ट है इस वज़े से उसे आप वो निकालने वाले होता है Coleman इसे रेसिस्ट करता है उसे समझाता है कि ये कैसे हुआ था पर कोई भी उसका मानता नहीं Coleman का एक निगरोई फ्रेंड होता है जिसने उसे जाब दियाता है फिर भी इसके साइड से ये खड़ा नहीं होता इसे कोई भी अब हेल्प नहीं कर रहाता Coleman अब अपने कॉलेस से रिजाइन कर देता है और घर पर आता है उसके वाइफ उसे पूछती है कि क्या हुआ क्या है ये जब सब कुछ उसे समझाता है तो उसके वाइफ और भी उस पर चिर जाती है Coleman के जो सब फ्रेंड से इनके बारे में पूछती है इसे शौक लगता है कि Coleman के कोई भी फ्रेंड ने उसे हिल्प नहीं की थी Coleman नहीं इन सब को हायर किया था पर ये सब इसके खिलाफ हो चुके अब ये स्कूल पर केस वेगरा डालने वाले थे पर Coleman की वाइफ को ये सहा नहीं जाता उसे हार्ट अटाइक आ जाता है और वो ही मर जाती है इसके बाद हमें दीखता है कि बहुत सारा टाइम गुजर जाता है Coleman जहार रहता है तो उसके पास ही वूट्स में Nathan भी रहता है Nathan एक व्राइटर था उसका डिवास हो जाने के बाद वो वूट्स में आकर रहता है Coleman अकेला मेहसुस करता है तो उसके पास वहा जाता है Nathan Coleman का है student है Coleman आकर उसे कहता है यह मुझे बता है कि तुम बुक लिख रहे हो पर अभी भी तुम्हारी बुक complete नहीं हुए Paisley Books तुम्हारी बहुत ही success थी पर इस बार तुम अटक चुके हो Coleman कहता है कि तुम मेरे बारे में लिख सकते हो स्कूल के लोगों ने मुझे किस तरह से अक्यूस्ट किया था और इसकी वज़े से मेरी वाइफ मर गई इन लोगों ने मेरी वाइफ का मर्डर किया है अगर तुम इस बारे में बुक लिखोगे तो लोग इसे interested होकर बढ़ेंगे नेथन कहता है कि मैं fiction लिखता हो इस तरह की books में नहीं लिखता वो Coleman को कहता है कि तुम भी बुक लिख सकते हो इसमें कोई भी problem नहीं है वो से बुक लिखने में help भी करने वाला होता है Coleman और Nathan दोनों अकेले ही है तो इसी वज़े से अब यह दोनों friends बन जाते है यह games खेलते हैं, drink करते हैं बहुत अच्छी friendship इनकी हो जाती है Nathan फिर उसके बारे में हमें बता रहा होता है यहां में पता चलता है कि Nathan को cancer है उसका cancer कभी वापस आ सकता है तो इसी वज़े से वो सब दुनिया से दूर यहां एक woods में आकर रह रह रहा है उससे सब लोगों के expectation से दूर रहना होता है अब दो-तिन मेने गुजर जाते हैं और Coleman ने अपनी book complete कर लिए होती है तो उसे लगता है कि यह बहुत ही घटिया book है इसमें वो पागल आदमी की तरह लग रहा है तो इस book वो Nathan के पास ला कर देता है यह कहता है कि अगर तुम इससे फिर से अच्छे से लिखोगे तो अच्छे से बन सकती है इस book में उसने अपने love letters भी add की होते है इन 1948 में जब college में था उस दीन के यह love letters थे वो एक लड़की से pair कर दा था अब Coleman की जो love story है यह हमें दिखाई जाती है जिस लड़की से वो pair कर दा था इसका नाम Stina था Stina और यह दोनों library में मिले थे उसे बात Coleman उसे बात करने लग गया और अपने room में उसे invite किया Coleman को fight करना अचा लगता है यह स्टिना को कहता है Coleman कहता है कि मुझे misjudge मत करो यह कुछ strength के बारे में नहीं है fighting जो होती है कौन कितना smart है इसके बारे में होती है Stina के थे तुम्हें क्या लगता है कि मैं अच्छी boxer बन सकती हू Coleman इसके लिए हा कहता है यह उसे boxing के सिकरनी है यह उसे सिखा रहा होता है इन दोनों में नजदी के बढ़ जाती है और एक दूसरे के साथ ही intimate हो जाते है अब मैं फिर से present दिखाये गया है Coleman और Nathan रात में बात ही कर रहे होते है Coleman Nathan को कह रहा होता है कि मुझे कभी मरना नहीं है मननी की idea मुझे बहुत ही गटिया लग रही है Coleman का आज mood बहुत ही अच्छा होता है वो gramophone पर एक music लगाता है और वो Nathan के साथ dance करने लग जाता है Coleman आज बहुत ही जादा ही खुश होता है तो Nathan पुछता है कि हो क्या रहा है Coleman कहता है कि मेरा affair चल रहा है आज कल मैं 34 years की औरत के साथ हो उसे जिन्दगी के बहुत ही मज़े आ रहे है Nathan पुछता है कि तुम उसे मिले कैसे Coleman फिर बता था है कि वो उसे कैसे मिला था Coleman एक स्टोर में कुछ खरीद रहा था उसे वहाँ फोनिया मिली थी उसने फोनिया को नोटिस किया था और उसके बाद वहाँ सी चला गया था आगे वो आ गया तब उसे पता चला कि फोनिया के गाड़ी बन बढ़ चुकी है उसे लिफ्ट उसने दी फोनिया क्या करती है जब उसके बारे में वो पुछता है तो फोनिया कहती है कि वो मिल्क डेरी में काम करती है इस डेरी पर ही Coleman उसे छोट रहा होता है जब उसे फ्री टाइम मिलता है तो Coleman के ही कॉलेज में वो जैनिटर का काम करती है Coleman जब उसे घर चोड़ देता है तो पूछती है कि क्या तुमें अंदर आना है Coleman कहता है कि मेरी वाइफ मर जाने के बाद मैं किसी भी औरत के पास नहीं आया हूँ फोनिया कहती है कि तुम अगर सिंपाथी टुन रहे होंगे तो हो में तुमें नहीं देने वाली वो उसके साथ कैजूल रिलेशन्शिप रगना चाती है वो फिर गाड़ी से उतर कर अंदर चली जाती है Coleman भी ज़रा सोचता है और उपर चला जाता है उपर जाने के बाद फोनिया अपने बेड़ पर निउर सोई हुई होती है इसके बाद ये दोनों इंटिमेट हो जाते है राद में फोनिया उसे नीखल जानी के लिए कहती है वो कहती है कि ये परसनल नहीं है और इनकी रिलेशनशिप बहुत ही उसे कैजूल चाहिए ये उसे ये भी कहती है कि उसे पता नहीं है कि वो इससे फिर से मिलेगी या नहीं निक्सिन में Coleman उसे कॉलमन उसे कॉलेश से लेने के लिए जाता है कॉलमन की कली होती है यह वो देख लेती है रात में जब यह दोनों इंटिमेट हो जाती है तो कॉलमन उसे पूछता है तुम्हारे माइंड में चल क्या रहा है फौनियाँ से कहती है कि मेरे माइंड में मंद्कुसो हमें यह relationship सिर्फ casual रेखनी चाहिए Coleman मार नहीं रहा होता तो एक question answer करने लग जाते है Coleman उसे पूछता है एक बुड़े आत्मी के साथ होना यह तुम्हें कैसे लग रहा है यह थी है कि कोई भी surprises मुझे नहीं मिल रहे इसके लिए perfect होता है Coleman उसे उसकी life की story पुछता है यह पहले बता नहीं रहे होती पर कह देती है यह बहुत ही अमीर थी इसके father मनने के बाद इसके mother ने दूसरी शादी कर ली इसके family में abuse होती थी इसी वज़े से एक घर चोड़ कर चली गी इसके बाद वो कभी एक place पर नहीं रूकी थी फॉनिया किसी भी चीज के बारे में जादा सोचना नहीं चाहती इसी वज़े से हर जगा से वो भागती रहती है जहाभी उसे job मिल जाए वहाँ वो job कर ले थी है अलग town में वो चली जाती है और इसी तरह से वो जीती रहती है यह दोनों इस दूसरे के साथ होते तभी फॉनिया को कोछ आवाजी सुना देती है यह कहती है कि मेरा एक सस्मन है यह आर्मी में था यह हमेशा मेरा पीछा करता रहता है यह आप पागल हो चुका है और जब हम मैरीड थे तो मुझे मारा भी करता था कॉलमनों से कहता है कि वहाँ कोई भी नहीं है उसे कोई भी आवाज सुना यह नहीं दे रही हुती नेक्सिन में फॉनिया का एक सस्मन हमें दिखाई देता है उसकी इंटर्वू चल रही हुती है फॉनिया को वह मारता था और अभ्यूस करता था इससे वज़े से midden hospital में और वह है उससे एक psychologist बात कर रही है उससे जब पोछा जाता है कि क्या उसने अपनी wife को कभी मारा था तो इससे वो deny कर देता है वो कहता है कि कभी भी मैंने उसे हाथ नहीं लगाया था उसे हमारे बच्चे मिल जाए इसे वज़े से उसने सब साजिस रजी थी ये केरफुल नहीं रही और उसने अपने बच्चों को ही मार डाला इसके बाद कॉल्मन और फॉनिया एक रेस्टोरन में आये हुए में दिखते है फॉनिया इस रेस्टोरन में बहुती अंकमफड़ होती है कॉल्मन फॉनिया को नेथन से मिलाना चाता है जब नेथन वहाता है तो फॉनिया उस पर जिर जाती है वहाँ से गुसे में ही कार में आकर बैठ जाती है कॉल्मन भी उसके पीछे पीछे कार में आ जाता है फोनिया उसे कहती है कि रेस्टोरंट बहुत ही फैंसी है मैं एक जानिटर हूँ मैं डेली में काम करती हूँ हम दोनों का कही भी तालमेल नहीं है तुम्हारे फ्रेंड से तुम मुझे मिलवाना चाते थे पर तुम्हारे फ्रेंड से तुम क्या कहोगे सब को एक गलत ही लगेगा कोई भी हमें एकसेप्ट नहीं करने वाला फोनिया कहती है कि तुम्हें मुझे अब जाने देना चाहिए वो उससे ब्रेक अप कर रही होती है कोल्मन उसे कहता है कि मैं नहीं होने दे सकता मैं तुम्हें छोड़ नहीं सकता रात में हम देखते है कि कोल्मन फोनिया की यहां सोया हुआ होता है तब फोनिया के एक सस्बन भाहा जाता है तो यहां आकर बहुत ही आवाज ही कर रहा होता है काड़ी के हौंस बजा रहा होता है कॉल्मन इस पर चिर जाता है और दंडा लेकर बाहरा जाता है वो फॉनिया को घर लेकर जाना चाहता है फॉनिया ने अल्रेडी पुलिस को बुलवाया होता है पुलिस उसे जब लेकर जा रहे होती है ये रोते रोते ही ये सब कुछ कह रही हुती है ये कहती ही कि विंटर था और मैंने फायर प्लेस चलाया था उसकी शिल्ड उससे गीर गई थी उसी वज़े से पुरा घर जल गया था इसमें उसके बच्चे भी मर गए इसके एक सजबन को ये सब पता है इसी वज़े से उसे मर्डर रही बुलाता है और नेक्स दिन में हम देखते हैं कि कॉल्मन को एक लेटर मिलता है इसमें उसकी एक्स कलीग ने लिखा होता है कि उसे पता है कि वो अब क्या कर रहा है फोनियां के साथ उसका अफेर चल रहा है और वो जैनिटर है वो उसका फायदा उठा रहा है उसके एक केस कर सकते है इससे इस लेटर में लिखा होता है कॉल्मन फिर उसके लॉयर के पास आया होँआ में दिखता है उसका लॉयर उसे सला दे रहा होता है वो कहता है ये एक janitor है इसके बारे में तुम्हें कुछ भी पता नहीं है ये society कभी भी तुम्हें accept नहीं कर पाएगी इस relationship में बहुत सारे problems आएंगे और ये worth it भी नहीं होगा अगर इस town के लोगों के खिलाफ गया तो इसका जीना वो खराब कर सकते है कॉल्मन को इससला पसंद नहीं आती अपने lawyer को ये fire कर देता है अब हम फिर से young कॉल्मन दिखाया गया है कॉल्मन जब fighting करता था तो उसके professor ने उसे कहा था कि fighting तुम करते हो तो तुम्हें अच्छी से scholarship मिल सकती है कॉल्मन का interview तब होने माला था तब उसके teacher ने उसे कहा कि तुम्हें चो कास्ट रगरा है ये किसी को भी मत बताना कॉल्मन जब घर आता है तब हम पता चलता है कि कॉल्मन खुदी निग्रो है इनकी family में कॉल्मन एक animal है कॉल्मन black है तो फिर भी इसकी skin white है मुवी के first में हमें बता जाता है कि ये Jew है Jew होने की identity इसने ले ली है ये जब घर पर आता है तो ये सब dinner कर रहे होते है कॉल्मन के फादर को अच्छा नहीं लगता कि ये fight करता है उसके फादर उसे कहते है कि अब तुम्हें fighting वेगरा सब कुछ बन कर दोगे तुम Oxford में जाने वाले हो उसके फादर बहुत strict होते है उसके फादर जो से कहते है वो ही उससे करना पड़ता है इसके फादर एक train में काम करते है इस train में वो जब सरु कर रहे होते है तब ही इन्हें heart attack आजाता है और ही मर जाते है कॉल्मन फिर अपने मदर से कहता है कि यह मेरी life है मुझे क्या करना चाहिए यह मुझे decide करना होगा वो Oxford में नहीं जाना जाता Oxford में हमेशा निग्रो लोगों के लिए बात इक की जाती है उनके rights के लिए लड़ा जाता है कॉल्मन कहता है कि मैं कभी भी political इंसान नहीं था मैं इन सब में फसना नहीं चाहता वो एक normal आदमी की तरह एक अच्छे से life जीना चाता है वो अपने मदर को कहता है कि मैं Oxford में नहीं जाने वाला यह मेरी life है प्लीज मुझे decide करने दो इसकी मदर कहती है यह तुम से argue नहीं करने वाली इसकी मदर को दूख होता है पर इसे वो accept कर लेती है अपनी education complete करने के बाद कॉल्मन आर्मी में चला जाता है आर्मी में भी वो Jew है इस तरह से वो लिखता है जिवाज़े से इसकी identity अब पूरी तरह किसे बदल चुकी है प्रेजेंट में Nathan Coleman से मिलने के लिए आया होता है वो उसे समझा रहा होता है यह तुम्हारे relationship है यह गलत है फॉनिया का एकसर्समंट बहुत ही dangerous है वो तुम्हें hurt कर सकता है Coleman कहता है कि वो मरने से नहीं डरता उसे उसकी जो life अव है यह बहुत ही अच्छी लगती है Nathan कहता है कि लोग तुम्हारे बारे में बात करने लग गये है वो कह रहे है कि तुम्हें फॉनिया को प्रेगनन कर लिया है Coleman को लगता है कि Nathan उसे accuse कर रहा है Nathan कहता है तुम्हारा एक अच्छा फ्रेंड हो एक फ्रेंड की तरह ही मुझे तुमसे बात करनी है Coleman उसे कहता है कि यह मेरे life का last love है इसके बाद में कभी मुझे intimate से मिलने नहीं वाली यह कहकर यहांसे चला जाता है इसके बाद हमें फिर से young Coleman दिखाया जाता है अब यह army से आ चुका है पर अब भी भी वो Stina के साथ है इन दोनों की relationship अब अच्छी तरह किसे develop हो चुकी है Stina insecure हो रही होती है कि क्या यह relationship कभी आगे बढ़ेगी तो इसी वज़े से अब वो उसे अपनी family से मिलाना चाता है Stina अब बहुत ही खुश होती है Stina को पता नहीं होता है कि Coleman black है जब उसकी मदर से उसे मिलवानी के लिए लेकर जाता है तो उससे बहुत ही uncomfortable महसूस होता है उसकी मदर से वो अच्छे से बात करती है पर जब ट्रेन से वापस आ रहे होते है तो इसकी family कभी भी इन दोनों की relationship को accept नहीं कर पाएगी और इसके लिए बहुत ही heart होता है जब ज़े से अब इसके साथ relationship नहीं रखना चाती Coleman फिर सब उसका गुसा अपने fighting में निकालता है वो एक negro से ही लड़ रहा होता है इस वो बहुत मारता है उसका professor कहता है कि वो गिर चुका था तो यह उससे इतना मानने की ज़रूरत नहीं थी यह कहता है कि negro को मानने के लिए मुझे किसी की डाट पड़े यह मुझे अच्छा नहीं लगता यह खोदी निग्रो है पर यह अब भिद्वाओ करने लग जाता है यह कुछ अलग है ऐसा हो pretend करता है अब यह फिर से present दिखाया जाता है Coleman और Fonia की जो relationship है यह अब next level पर जाती है Fonia कभी भी उसके साथ रात में नहीं रूखती पर अब यह उसके साथ रुखने लग चुकी है अब यह relationship next level पर जा रही है तो Fonia को डर लगने लग जाता है जब Coleman उसके job के बारे में बात कर रहा होता है तो उस पर वो चीट जाती है वो कहती है कि हमेशा दुम तुमारे बारे में बात करते रहते हो तुमारे साथ जो हुआ है यह कोई बड़ी tragedy नहीं हुए है वो फिर उसके साथ क्या गरत हुआ है इसके बारे में बात करती है Coleman से fight ले ली थी है और वहाँ से वो चली जाती है वो road से चलती जाती है और एक bird house पर आ जाती है एक कववा उसे यहाँ पसन आता है इसके बारे में जो बुछती है तो shop owner कहती है इस कववा कभी भी बाहर उड़ नहीं सकता यह जब छोटा था तब से एक cage में ही है इसी वज़े से इसे उड़ना कैसे है पता नहीं है जब बाहर जाता है तो दुसरे कववे उसे मारने लग जाते है फौनिया इस कववे से relate कर पाती है यह कहती है कि जब मेरे बच्चे मर गए थे तो मैंने अपनी मदर को call किया था उसकी मदर ने उसे पहचानने से इंकार कर दिया था जिस तरह से कववा अपनी identity खो चुका है उसी तरह से अपनी identity यह भी खो चुकी है इसे क्या करना है यह समझ में नहीं आता इसे अब बुरा लगता है इसे life में एक अच्छा chance मिला है कि Coleman के साथ एक अच्छी life जी सकती है अब फिर से Coleman के पास आ जाती है इस वो sorry कहती है Coleman भी उसे माफ कर देता है उसे हग करती है और कहती कि वो pregnant है इसके बाद हमें दिखता है कि दोनों गाड़ी से जा रहे होते है और इनका accident हो जाता है यहाँ फौनिया का husband भी था नेतन फिरम से बात करता है वो जो पता है कि यह accident नहीं था यह करवाय गया था अब कोल्मन और फौनिया दोनों मर चुके है फौनिया के husband से बात की जाती है इससे जब inquiry होती है तो यह सब मना कर देता है यह कहता है कि मेरा इन सब से कोई भी सम्मन नहीं है इसे के खिलाब कोई भी evidence भी नहीं होते है तो इससे छोड़ दिया जाता है इसके बाद हमें कोल्मन का memorial दिखता है उसके जो सब colleagues थे अब इन्हें बहुत ही दुख हो रहा होता है यह कहते हैं कि हमने जो किया था यह गलत किया था हमें अपने friend को support करना चाहिए था मरने के बाद कोल्मन के आरोप खतम हो चुके है कोल्मन का जो memorial चल रहा है तो कोल्मन की sister वहा थी है Nathan जब इसे देखता है तो यह समझ नहीं पाता कोल्मन की sister black कैसे हो सकती है यह फिर उसे कोल्मन के बारे में सब कुछ बता देती है हमें फिर कोल्मन का एक past का scene दिखा जाता है वह अपनी मदर के पास आ चुका है कोल्मन की जो wife थी वह से आप वह मिल चुका है वह अपनी मदर के पास आता है और कहता है कि मेरे parents date है ऐसा मैंने उसे बताया है अगर इसे भी पता चल गया कि कोल्मन black है तो इनकी relationship में problem आ सकता है इसी वज़े से अपने father और mother date है इसी तरह से ओ बताता है उसी मदर कहती है कैसा कैसे तुम कर सकते हो हम दोनों के बारे में तो ठीक था पर तुम्हारे brother sister इनके बारे में तुम नहीं बताऊगे उसकी मदर उसे कहती है कि ये भी ठीक है क्या तुम तुम तुमारे बच्चों से मुझे मिलने दोगे पास साल बाद मेरा जब बड़े होगा तो मैं स्टेशन पर रुखूंगे तुम तब तुमारे बच्चों को भाहा से लेकर आना मैं सिर्फ उने देख लूँगे कोई भी contact नहीं बनाऊंगे सिर्फ उसकी मदर की यही इच्छा होती है मदर फिर सोचती है और पूछती है क्या तुम बच्चे भी नहीं होने दोगे कोलमन की जीन्स तो अभी भी निग्रूई है तो अगर उसके बच्चे भी black आ गए तो बहुत ही problem हो सकती है कोलमन ने अपनी मदर से इस तरह से बात की थी तो उसका ब्रदर उसे मिलने के लिए आता है उससे कहता है कभी भी तू मुझे अब दिखना मत मदर के पास कभी भी मत आना कोलमन की मदर कोलमन को याद करते करते ही मर गई वो कभी भी उसे मिलने के लिए नहीं आया ये सब चीजे कॉल्मन की सिर अब नेथन को बता रही होती है हो इस पर हस रही होती है ये कहे थी है कि जो इलसाम कोल्मन पे थे यह बहुत ही घटिया थे कोल्मन नीगरो था और इससे वो भागता रहता था और last में इसने उसे caught up कर ही लिया इसी वज़े से उसका पूरा career खतम हो चुका था Coleman अगर चाहता तो अपने charges वो drop कर सकता था अपनी identity अगर colleagues को उसने बता दी होती तो उस पर ये charges नहीं लगते है Nathan हम से कहता है कि अब मैं Coleman के बारे में book लेखने वाला हूँ एक last काम इससे पहले वो करना चाता है फोनिया के husband से वो मिलना चाता है उसे पता है कि ये murderer है उसके पास वो आ जाता है फोनिया का husband frozen lake में fishing कर रहा होता है Nathan कहता है कि बहुत beautiful spot है फोनिया का husband कहता है इसके बारे में किसी को भी पता नहीं है ये अब एक दूसरे से सार्कैस्टिकली बात कर रहे होते है फोनिया के husband को fish नहीं मिल रहे होते है तो इससे पोचता है कि तुम्हें इसके बारे में किसा लग रहा है फोनिया के husband कहता है अगर मेरा बेटा जिंदा होता तो उसके साथ में fishing करता ये कहता है कि जब मैं भेत नाम में था तो मुझे बहुत ही stress हुआ था अभी भी मैं लोगों से नहीं मिलना जाता मैं जब वापस आया तो मैं जिस तरह से बरताव गर आ था उसी वज़े से मेरी marriage चुट गई थी फोनिया का हस्बन पोचता है कि इस तरह के लोगों के बारे में तुम लिखते हो नेतन कहता है कि तुम जैसे लोगों के बारे में लिखता हो नेतने सज़ता रहा होता है कि इसे पता है कि इसने फोनिया और कॉल्मन को मारा है फोनिया का हस्बन फिर कहता है कि तुम वोट्स में रहते हो न यानि कि उसका पता उसे पता है यह कभी भी आकर उसे मार सकता है यह फिर उट जाता है इसके पास एक आयन का एकूपमेंट होता है इससे में इस आइस में एक बढ़ा सा होल बना सकता हूँ फिश लाइट देखने के लिए उपर आ जाते हैं इसे भी फिशिंग करता हूँ अंदर बहुत ये डार्क होता है इसे वज़े से फिश उपर आते हैं इसका मतलब इसे धमके दे रहा होता है कि अभी के अभी वो इसे यहाँ मार सकता है अंदर बहुत ये डार्क है और ये ले तो मेरे बारे में किसी को बताओगे यहां में पताचाजाता है कि फॉनिया के हस्बर नहीं फॉनिया और कॉलमन को मार दिया था यहीं मुवी इंड हो जाती है अगर हम इस मुवी में देखे तो कॉलमन हमेशा अपने आप से ही बचता रहता था अपनी आइडेंटिटी उसे नहीं चाहिए थी उसकी मदर ने उसे कहा था कि आपने लोगों को छोड़ कर कब तक तक तुम भागते रहोगे कॉलमन हमेशा अपनी लाइफ से भागता ही रहा अगर उसे फैमिली का जो पैर होता है यह नहीं मिल पाया अगर वो अपने आपको एक्सेप्ट कर लेता तो अपनी फैमिली के साथ हो रह सकता था उसकी मदर ब्रदर सिस्टर इन सब को एक्सेप्ट करकर अपनी वाइफ के स उनके साथ वो रह सकता था, अगर उसके बच्चे निग्रो आये तो उस पर सवाल उट सकते थे, इसी वज़े से कभी भी उसने अपने लिए बच्चे भी नहीं होने दिये, वो आखिर तक अपनी आइडेंटिटी से भागता रहा, पर फिर भी उस पर जो चार्जेस लगे, य यह भी भागती रहती थी, यह जब एक दूसरे से मिले, कभी भी एक दूसरे को छोड़ना नहीं जाते थे, इस बार फोनिया के पास ने उसे जकड लिया, फोनिया के हस्पन ने ही इन दोनों को मार दिया, हम जो है, हमारी फैमिली जो है, इन सब को हमें एक्सेप्ट करना ज और बेल इडिवेशन आइकोन दाने मत भूलिएगा, हम फिर से मिलेंगे और एक नमूरी के साथ, तब तक लिए थैंक यू, और आप अपने आपका ख्याल रखिया